हेलो फ्रेंड्स विल्कम टो वाहर यूटीब चनल लग्य होता विले जला विल सबका स्वागत है दोस्तों बड़े को मैं नवस्ते छोटे को मैं प्यार आज मैं आप लोगों दिखाऊंगी दिखिए मैं इडली बना चुकी हूं और सांबर की तैयारी हो चुकी है सांबर बन इसे मं अच्छी तरह से ग्राइनिंग कर लेंगे ग्राइनिंग करने के लिए मैं क्या-क्या ले रहा हूं आप लोगों को दिखाऊंगी सांबर के लिए सांबर के लिए मैं रात को भीगो के रख दिया था चना डाल को इसे बस भीगा नहीं था इसे अच्छी तरह से भूल लिया था थोड़ी से और मैं इसे दिखे यह इस तरह से दिखेगा रात को भीगव दिया था मैं आप लोगो आज सांबर की चैन्डी कैसे बनाती हूं स्यार करूँगी ठीक है हम आपर थोड़ी सिनारियल भी दे देंगे इसका टेस्ट उभर कराएगा बहुत अच्छी भी लगएगा मैं स्कीप नहीं करूँगी आपको डायरेट दिखाऊँगी धिखे थोड़ी सिनारियल मैंने इसको ग्रैनिंग करके अच्छी तरह से रख दिया है इसके हम मिला देंगे और ग्रैनिंग करेंगी हो गया है हम इसे अभी grinding कर देंगे इस पर जो जो मिलाना था मैं आपको लोगों दिखा चुकी हूँ अब देखकर इसके अच्छे तरह से grinding कर देंगे पहला हम इसे थोड़ी सी नमक देंगे तो अच्छे तरह से mix भी हो जाएगा और बाद में नमक देने की जरूरत एंद ह कर देंगे का अभी जादा हो जाएंता हो प्रफीर से पानीं जाताथ पानी tirar कर तड़के के लिए हम थोड़ी सी तेल लेंगे, तेल लेने के बाद यहाँ पर देखिए, रखिए थी थोड़ी सी लेसुन, पर यह पंच फुटन, तड़के के लिए पंच फुटन मिश्टिवाल करेंगे, अच्छा खुस्भू भी आएगा, यह लाल मिच, दोठो दे देंगे, यह थोड़ी सी हो जाने के बाद, ब्राउन कलर की जब हो जाएगा लेसुन, तब हम खड़ी पत्य दे दे देंगे, पर जाएगा, अब चोग के तोर पर यहां पर डाल देंगे, पिल्कुल रड़ी हो चुकी है, हमारी सांबर के चड़नी, आज के लिए में इतना में रख रहे हूं फ्रैम्स, देखिए हमारी सांबर के चड़नी पिल्कुल रड़ी हो चुगी है, फिर मिलेंगे, नेक्ट विडो में, थैंक्स पर वाचिंग, बाइबाई,